देखिए इंदोर के आएकर अधिकारी शेर सिंग नारे का एक नया करिश्मा जी हाँ एक घोड़ा पचाड सांप जो की आट-दस फूट का था और जिसे बिरला पबलिक स्कूल में घायल इस्तिती में पाया गया था शेर सिंग नारे ने इस सांप का नकेवल इलाज किया बलकि उसका जहर भी पाने डाल कर पाहर निकाला और उसके बाद उसका रेस्क्यू किया गया यह सांप गोड़ा पच्छाड प्रजाती का है और बहुत लंबा है इस सांप को देखकर कोई भी सौभाई क्रूप से डर सकता है लेकिन शेर सिंग इनारे ने बहुत हम्मत दिखाते हुए इस सांप को नकेवल पकड़ा बलकी इसका इलाच किया और इसके मुँ में पानी डालकर इसका जहर बाहर निकाला क्योंकि किसी ने कीट नाशक पतार्त इस सांप को खिला दिया था यह गहल इस सती में पड़ा हुआ था इसका इलाच करने के बाद अब इसे ठंडे पानी में रखा गया है और जल्द ही इसे जंगल में छोड़ दिया जाएगा तो देखिए इन दौर में शेर सिंग नारे जी का क्या कहना है इस सांप के बारे में यह बोड़ा पचार सांप था इसको मैंने बिरला पबलिक स्कुल जो कनाडिया रोट के पास है हाजी वहाँ इसकूल के अंदर से पकड़ा है वहाँ जाकर देखा तो इसकूल ने जानकारी दी कि हमारे इसकूल के अंदर है बच्चे हैं और मेडम बगेरा हैं सब डरे हुए है और जानकारी लेने पर मुझे वहां जाके देखा कि सांप काफी सुस्त दिख रहा था तो इसी स्थिति मैंने उनसे पूछा कि आपने क्या किया तो उन्हें बोला है कि सांप हमने कीटना सक जो कीड़े मानने की दवा होती है वो इसके उपर डाल दी है तो फिर तुरंत उसको मैंने वहां से निकाला उसको थोड़ा सा वाटर ही डेल किया एक पाइप के तो उसके पेट के अंदर पानी डाला पाइट डाल की उल्टी करा ही तो थोड़ा सा एक जहर का हिस्सा निकला उसका सरीर साफ किया पिर अने सर पिसे सक जो विबेक सर्मा जी है जबलपूर में इसे मैंने चर्चा की और उने बताया उसी साब से उसका भी शाम तक रखूँगा ठंडे पानी में रखा हुआ है उसी सी है कि शाम तक ये नार्मल हो जाएगा तब इसको जंगल में छोड़ दिया जाए आप एक साबिसर होने के बाद ये शोख कसा है आपको आपको प्रकरतिक inception नजदीक रहने का शौग है जिव जंतों को बचाने का शौग है तो अपने काम के साथ अपने शौग को भी पूरा कर लेता हूं subscribe our channel and press the bell icon for more updates फ्जेसे लेदसे लेट लेंगा टूए लेजसे लेज़ाएई।